नमस्कार, आज के इस video में हम बात करेंगे जन्म कुंडली में राहु की पांच ऐसी पोजीशन और कुछ राजयोग जो जातक को सबसे अधिक लाभ देते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं राहु की पहली पोजीशन तीसरे घर में। अगर आपकी जन्म कुंडली में राहु तीसरे घर के अंदर बैठा यानी कि थर्ड हाउस में प्लेस है, तो इसका तात्पर्य क्या है कि आपका कम्युनिकेशन, पराक्रम, आपकी जो मार्केटिंग है, जो आपकी डीलिंग है, जो आपकी दलाली है, वो बहुत ही अव्वल दर्जे की हो जाएगी। आप किसी से भी बहस करना, यानी कि जैसे कि ग्रुप डिस्कशन करना, भाव मुलाव करना, लोगों को कन्विंस करना, बहुत अच्छा राजयोग देगा। इसके अंदर राहु अगर अपने ही नक्षत्र में हो, क्योंकि मिथुन राशि होती है कालपुरुष की जन्म कुंडली में, आपकी जो भी राशि हो, जैसे कि तीन, सात और ग्यारह अगर राशियां हैं तो वहां पे बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, क्योंकि उसमें राहु का नक्षत्र भी आता है, तो उससे आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। और अगर राहु के ऊपर कोई शुभ ग्रह, जैसे कि आप मानिए कि चंद्रमा है या फिर गुरु है या शुक्र है, इनकी दृष्टि आ जाए तब भी जबरदस्त आपको लाभ मिलेंगे। तो पहली पोजीशन ये यहाँ पे बहुत अच्छा लाभ देता है। दूसरी जो पोजीशन है वो होती है आपके छठे घर के अंदर। छठा घर जो है वो नौकरी का है, साथ में कंपटीशन एग्जाम क्लियर करने का है, और आज की डेट के अंदर जो है वो लोगों से अपना काम निकलवाने का भी है। जैसे कि नौकरों से कैसे काम निकलवाना है, अपने से नीचे जो एम्प्लॉय हैं उनसे कैसे काम निकलवाना है, अपने जो रिलेटिव्स हैं उनसे भी कैसे काम निकलवाना है, वो सब राहु दिखाता है। साथ में कोर्ट केस कचहरी, शत्रुओं के ऊपर किस तरह से हमें जो है वो काम करना है, वो सब चीज़ें जो है वो छठे घर में बैठा हुआ राहु दिखाता है। और अगर यहाँ पे छठे घर में राहु बैठा है और उसके ऊपर मंगल की दृष्टि आ जाए तो राहु बहुत जबरदस्त हो जाए। वकील, पुलिस या कोई खुफिया विभाग या सिक्योरिटी से संबंधित इन सब चीज़ों में जबरदस्त लाभ के योग बनाता है और ऐसा व्यक्ति धनवान होता है। यानी कि छठा घर जो हमें कहते हैं कि अर्निंग का है, नौकरी का है। और राहु क्या है कि कलाकारों का कलाकार है। तो अगर यहाँ पर बैठ गया, इसका मतलब कि राहु ने पूरा का पूरा जो है वो सारी कुंडली जो है अपने बस में कर ली। यानी कि जीवन में चाहे कोई भी चीज़ अच्छी हो या ना हो, मैं ऐसे नहीं कह रहा, बहुत सारी चीज़ें हो, बहुत सारे ग्रह, लेकिन आदमी का कर्म बहुत ज़बरदस्त चलेगा। जैसे कि आप देखते हैं कई सारे पॉलिटिशियन हैं, कई ऐसे नेता हुए, कई राजनेता, कई बहुत सारे फिल्म स्टार हैं जिनका प्रोफेशनल लाइफ इतनी ज़बरदस्त थी कि उसके सामने जो है वो मैरिटल और बाकी चीज़ें जो है कमज़ोर हो गई। लेकिन राहु का जो राजयोग है वो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे बनता है। तीसरी जो पोजीशन होती है जो आज की डेट में, अब तीसरे घर के अंदर जो हमने बात की थी उसमें शेयर मार्केट से भी लाभ मिलता है। अब जो तीसरी जो पोजीशन है वो है आठवां घर। अब आठवां घर तो है बहुत बुरा, अब वहां पे राहु बैठता है तो काफी बुरा करता है, लेकिन यहाँ पे भी एक राजयोग बनता है। अगर राहु यहाँ पे अपने ही नक्षत्र का है या ऐसे ग्रह की राशि में या आपकी जन्म कुंडली में ऐसे ग्रह से जुड़ा हुआ है जिसके नक्षत्र में बैठा है, वो ग्रह लाभ घर का मालिक हो या लाभ घर में बैठा हो, तो आप ये समझिए कि आपको अचानक धन प्राप्ति, शेयर मार्केट से जबरदस्त लाभ, आजकल जो क्रिकेट के जो जुए सट्टे लॉटरी चलते हैं उसमें जबरदस्त लाभ, लोगों से काम निकलवाना, कोई भी खुफिया काम करना, जैसे कि आप income tax officer, sale tax officer, CBI, CID या कोई जासूस या जासूसी काम, जैसे कि आजकल ये माने कि इसमें छोटे लेवल के आते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि जो सीसीटीवी कैमरे लगाने वाले, इंस्टॉल करने वाले, इनको जो है ऑपरेट करने वाले, वो भी कहीं ना कहीं आठवें घर से आ जाते हैं। आठवें घर में छुपा हुआ धन, गड़ा हुआ धन, डूबा हुआ धन, जैसे कई लोग क्या है कि अटके हुए धन को निकालने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं। कोर्ट केस कचहरी में जीत, उनके अंदर जो है ऐसा व्यक्ति जो उलझे से उलझा हुआ जो कोर्ट केस है उसको भी क्लियर कर देता है। आठवें घर के अंदर राहु राजयोग देता है। डिपेंड करता है कि उसका जो राशि स्वामी, नक्षत्र स्वामी, जो भी ग्रह बना है वो लाभ घर में बैठा हो कहीं ना कहीं, या फिर टेंथ हाउस में बैठा होना ही चाहिए, जहां पे बैठने से राहु जो है वो एक बहुत जबरदस्त राजयोग देता है। अब बात करते हैं चौथे राजयोग के बारे में राहु का। राहु का चौथा जो राजयोग होता है वो दसवें घर में है। लाल किताब में कहा गया है कि राहु दसवें दुनिया बस में, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जिसे अपना काम निकलवाने के लिए लोगों को किसी भी हद तक जा सकता है। जैसे हम कहते हैं शाम दाम दंड भेद, तो मतलब उसको सब तरह का नॉलेज होता है। एक मंझा हुआ खिलाड़ी, मंझा हुआ पॉलिटिशियन, मंझा हुआ मैनेजर। जब कोई व्यक्ति मैनेजर बना बनता है, इसका मतलब उसको बहुत कुछ अनुभव होता है, उसको पता है कि एम्प्लॉय से कैसे बात करना है, कैसे ऊपर वाले जो बॉस हैं उनसे बात करना है, लोगों को कैसे साथ लेके चलना है, लोगों को कैसे टारगेट देना है, राहु सब जानता है। राहु को हर तरह का खेल आता है। राहु की जो ये माने कि जो बनावट है, राहु जो बना है वो चार ग्रहों से बना है, चार ग्रह हैं, जिससे कि हम कह सकते हैं राहु के पास तेज बुद्धि है, इसका मतलब बुध, बुध बुद्धि का कारक है। राहु के पास जो है वो छल करने की ताकत है, राहु के पास मोह है, माया है, तो शुक्र की ताकत है। राहु छल कर सकता है, तो राहु के पास क्या है कि मंगल का जो एक ताकत, मनोबल है, क्योंकि जैसे कि जुआ सट्टा लॉटरी करना, किसी के साथ बुरा करना, वहां से धन इकट्ठा करना, किसी को जो है फ्रॉड में फंसा देना, ये सब कहाँ से आता है? ये राहु के कारण आता है। जो राहु मंगल के गुण लेता है तो राहु कठोर हो जाता है। दूसरा होता है गुरु, गुरु का ज्ञान, गुरु का मैनेजमेंट, गुरु की तरह समझना कि हमें कैसे लोगों के साथ मिल के काम करना है। तो एक जबरदस्त पॉलिटिशियन, एक जबरदस्त मैनेजर वो होता है जिसके दसवें घर में राहु बैठा हो, और दसवें घर का मालिक जो है उसके ठीक सामने चौथे घर में बैठा हो, या दसवें घर में बैठा हो, या लाभ घर में बैठा हो, या सेकंड हाउस या सिक्स्थ हाउस में बैठा हो, तो आप ये कह सकते हो कि आपका राहु एक बहुत बड़े राजयोग में है और आप एक बहुत बड़े नेता, पॉलिटिशियन, सुपरवाइजर, मैनेजर, एचआर, बड़ी पोजीशन में या कोई कंपनी के सीईओ बन सकते हैं। अब एक पोजीशन आती है राहु की, वो है आपकी जन्म कुंडली के बारहवें घर में, ग्यारहवें घर में भी आता है, वहां पे भी रिजल्ट है, क्योंकि राहु तीन छह और ग्यारह में बहुत अच्छे है, लेकिन ग्यारहवें घर के जो रिजल्ट है वो अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन उससे भी ज्यादा अच्छे आते हैं बारहवें घर के। बारहवें घर में राहु क्या है, लोगों को सेटलमेंट नहीं करने देता है, लेकिन अगर उसका राशि स्वामी उसी के पीछे ग्यारहवें घर में बैठ जाए या दसवें घर में बैठ जाए या सेकंड हाउस में बैठ जाए या उसका नक्षत्र स्वामी इन तीन भावों में बैठ जाए, तो आप ये मानिए कि राहु आपको विदेश में सेटलमेंट करेगा। राहु आपको जो है वो एक ऐसे व्यापार में ले जाएगा जो मल्टीनेशनल है, यानी कि आपकी कंपनी, जैसे मान लीजिए आप बाहर विदेश की कोई कंपनी में मैनेजर हैं, आप बार बार विदेश घूमने जाते हो कंपनी के थ्रू, ये सब लाभ मिलेगा आपको। आपकी जो कंपनी, आपकी खुद की जो ब्रांच है, आ, वो कई जगहों पे होगी, यानी कि राहु आपको बहुत बड़े लेवल का काम देगा। और राहु आपको जो है वो उम्र के अट्ठारह से बाईस वर्ष की उम्र में ही सेटलमेंट में ला देगा, विदेशी कारोबार, इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हीरो बना देगा राहु। तो बारहवें घर का राहु बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिलाता है, मल्टीनेशनल कई देशों वाला, कई कंपनियों वाला एक एम्प्लॉय बनाता है, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि राहु एक राजयोग कारक है। राहु ऐसी कंपनियों में, ऐसी फाइनेंस की कंपनियों में काम दिलवाता है। बारहवां घर इन्वेस्टमेंट का है तो फाइनेंस में, तो शेयर मार्केट बड़ा इन्वेस्टमेंट में, ये नहीं है कि भाई आप कोई व्यक्ति लाख दो लाख कर रहा है, ऐसा व्यक्ति जो करोड़ों रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहा है, करोड़ों रुपए की सेटिंग कर रहा है, ऐसी जगहों पे बारहवें घर में बैठा हुआ राहु रिजल्ट देता है। राहु का एक रिजल्ट और होता है संतान में पुत्र प्राप्ति का भी। देखिए राहु है तो पुत्री का कारक, बुआ का कारक है और फूफी का कारक होता है, लेकिन अगर, और ये आप धर्म बहन होती है उसका भी कारक होता है, लेकिन अगर राहु गुरु के साथ गुरु चंडाल दोष बनाता है, अगर वो पांचवें सातवें या नौवें घर में बैठा हो तो जातक को एक पुत्र प्राप्ति जरूर होती है। जैसे केतु देता है एक संतान में पुत्र प्राप्ति, वैसे राहु भी गुरु के साथ आने से एकदम हार्डली एक पुत्र प्राप्ति तो देगा ही देगा उसको। तो वो कैसे होगा, वो जब है पांचवें सातवें या नौवें घरों में बैठा हो गुरु के साथ तब। तो ये इसके कुछ कैलकुलेशन है। हो सकता है देखिए कुछ कुछ कुंडलियां ऐसी होती है जिनमें कुछ तरह से कैलकुलेशन नहीं बैठता, उसमें क्या नौ मास दस मास और भी बहुत सारे, लेकिन जो मैंने अपने एक्सपीरियंस के अनुसार आपको ये बताए हैं राजयोग, आप अपनी कुंडलियों पर ट्राई करिएगा, गजब के लाभ मिलेंगे अगर इन भावों में बैठा है तो। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।